जय हिंद साथियों, नमस्कार। ट्रिपल सी की इस क्लास में आज हम डिस्कस करेंगे 8 अगस्त 2021 को ट्रिपल सी एग्जाम में पूछे गए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, और इन क्वेश्चंस को हमारे पास सेंड किया है आरिफ रजा जी ने। सबसे पहले इनको बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों, आप भी एग्जाम के बाद क्वेश्चन हमें जरूर सेंड करिएगा। क्वेश्चन अगर आप व्हाट्सएप पर सेंड करना चाहते हैं तो हमारा व्हाट्सएप कॉन्टेक्ट है eight one eight one eight seven double one zero six. इसके अलावा फेसबुक या इंस्टाग्राम, टेलीग्राम या फिर अगर आप मेल करना चाहते हैं तो हमारी मेल है abhay excel computer at the rate Gmail dot com. इसके अलावा कमेंट बॉक्स में भी आप क्वेश्चंस को लिख देंगे तो वहां से उन क्वेश्चंस को हम ले लेंगे और अपनी क्लासेस में आपके नाम के साथ उन क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे ताकि नेक्स्ट डे जिनका भी एग्जाम रहे उनके एग्जाम में काफी हेल्प हो सके। दोस्तों, सभी के एग्जाम में एक जैसे प्रश्न नहीं आते हैं, एक ही एग्जामिनेशन सेंटर में सभी बच्चों के क्वेश्चंस अलग-अलग होते हैं, इसीलिए आपके एग्जाम में जो क्वेश्चंस आए रहे हों उन्हें आप हमें जरूर भेजिएगा। ट्रिपल सी का जो आज एग्जाम था उसमें ट्रिपल सी की महामैराथन क्लास से काफी सारे क्वेश्चंस आए थे, तो जो हमने क्लास अपलोड की थी आपके लिए उसे आप देख लीजिएगा, आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ वीडियो के नीचे 2000 क्वेश्चन की पीडीएफ की लिंक दी है, वहां से आप उसे डाउनलोड कर सकते हैं और अपनी तैयारी को बेहतर बना सकते हैं। और Mock Test के लिए विजिट कर लीजिए W W W dot abhay excel dot com और करिए अपनी तैयारी को और भी बेहतर। तो टाइम वेस्ट ना करते हुए चलिए शुरू करते हैं आज की ये क्लास, क्योंकि सीधी बात नो बकवास, यही है अभय एक्सेल की class. Let's begin in this top. पहला क्वेश्चन है E stand for in AEPS. AEPS में ई का क्या मतलब है? सिंपल सा क्वेश्चन है, कई बार मैंने आपको बताया है। इन सभी क्वेश्चंस को आप Mock Test के रूप में लेते रहिए और कमेंट बॉक्स में आंसर देते रहिए। वीडियो क्लास में आप जरूर बताइएगा कि आपके कितने क्वेश्चन सही हुए हैं। अब यहाँ पर ऑप्शंस हैं electric, enabled, electronic and e governance. अब एईपीएस का फुल फॉर्म अगर आपको पता होगा तो आसानी से आप आंसर इसका दे पाएंगे। एईपीएस का फुल फॉर्म होता है आधार इनेबल्ड पेमेंट सिस्टम। क्या होता है बच्चों? Aadhaar enabled payment system means यह एक ऐसा पेमेंट सिस्टम है जिसमें आप आधार कार्ड के द्वारा मनी निकाल सकते हैं, या फिर अगर आप बैलेंस की इंक्वायरी करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, या अपने अकाउंट का स्टेटमेंट आपको ज्ञात करना है तो ये भी आप कर सकते हैं। एक क्वेश्चन इससे संबंधित पूछा जाता है कि क्या एईपीएस में हमें एटीएम की जरूरत होती है? तो कोई भी जरूरत नहीं है, यहाँ पर सिर्फ आधार नंबर और आपके बायोमेट्रिक की जरूरत होती है, उसकी मदद से आप ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। तो यहाँ पर ई का मतलब क्या हो जाएगा? Enabled. Option second is right. ठीक है, अब नेक्स्ट Can we create a modify hatch pattern? ये कल भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था और प्रीवियस क्लास में मैंने आपको बताया है क्या हम हैच पैटर्न बना या संशोधित कर सकते हैं। तो बिल्कुल सही बात है, ऑप्शन फर्स्ट is true, हम हैचिंग पैटर्न बना भी सकते हैं और उसमें कोई संशोधन करना चाहते हैं तो संशोधन भी कर सकते हैं। अब next, calc cell A one comma B one comma C one और डी वन का मान एक, दो, तीन और चार के रूप में है। ई वन में क्या परिणाम होगा यदि दर्ज करें equal sum A one colon D one और सी वन छुपा हुआ है। क्वेश्चन थोड़ा सा पढ़िए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सिंपल सा क्वेश्चन है, थोड़ा सा लॉजिकल बनाया गया है कि libre office calc में चार सेल हैं A one, B one, C one और डी वन, जिनकी वैल्यू क्रमशः एक, दो, तीन और चार है। अगर हम ई वन सेल में इसका रिजल्ट निकालते हैं, जहां पर हम फार्मूला लगाएंगे equal sum A one colon D one और उसमें से जो सी वन सेल है वो हाइड है, तो इसका आंसर क्या होगा, टेन, सेवन, सिक्स या फिफ्टीन। आइए विद प्रैक्टिकल आपको समझाते हैं। यहां पर कैल्क ओपन है, अब यहां पर इसे हम डिलीट कर देते हैं। यहां पे अभी हमारा थ्री हाइड है, इसे हम यहां से अनहाइड कर देते हैं। यहां पर वैल्यू वन, टू, थ्री एंड फोर हो गया ना, A one, B one, C one और डी वन, ठीक है। या फिर अगर आप चाहें तो इसे आप इस क्रम में रख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर ए वन बी वन की बात की गई है तो हमें ऐसे इसको रखना है और ई वन में हम वैल्यू निकाल रहे हैं तो यहाँ पर हम equal sum bracket A one colon D one, ठीक है, ब्रैकेट क्लोज कर देते हैं और एंटर कर देते हैं तो आंसर कितना आया, टेन आया। अब कंडीशन हमें देनी है, अगर हमारा सी वन क्या है, हाइड है, तो यहां से जाके हम हाइड कॉलम कर देते हैं, तब भी आप देखें कि इसका जो आंसर है वो टेन होगा, क्योंकि अगर हम किसी भी रो या कॉलम को हाइड कर देते हैं कोई भी फार्मूला लगाने के बाद, तो वो उसी के अकॉर्डिंग काम करेगा। हाइड किए हुए कॉलम से कोई भी दिक्कत नहीं है, एग्जीक्यूट होके हमें वही आंसर मिलेगी, वही वैल्यू होगी। तो यहां पर आंसर इसका कितना हो जाएगा, टेन हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन फर्स्ट इज राइट। अब next, twenty two e governance meeting 2019 held in which city? E governance की बाईसवीं मीटिंग जो 2019 में हुई थी वो किस सिटी में हुई थी? अब क्वेश्चन से ही एक क्वेश्चन और बन जाएगा कि बाईसवीं ई गवर्नेंस मीटिंग कब हुई थी, तो 2019 में हुई थी। किस सिटी में हुई थी? हिमाचल प्रदेश, आंध्र प्रदेश, शिलोंग या फिर दिल्ली। ट्रिपल सी की महामैराथन क्लास में एक क्वेश्चन मैंने आपको कराया है, आप अगर देख के एग्जाम देने गए होंगे तो आसानी से आपने सॉल्व किया होगा। तो बाईसवीं ई गवर्नेंस की जो मीटिंग थी 2019 में वो शिलोंग में हुई थी। Option C is right. अब नेक्स्ट, बैंकिंग में सर्वोत्तम सुरक्षा उपाय क्या है? बैंकिंग का उपयोग आप सभी लोग करते हैं। देखिए, सबसे पहले आप किसी का भी उपयोग करें, कंप्यूटर का उपयोग कर रहे हैं तो आपको एंटीवायरस प्रोटेक्शन चाहिए। मीन्स वायरस से प्रोटेक्ट होने के लिए एंटीवायरस आपको चाहिए। तो बैंकिंग में जो मेजर रूप से उपयोग होता है वो क्या है? Antivirus protection on bank computers, firewalls, fraud monitoring and website encryption. ये उनके मेजर सिक्योरिटी हैं जो बैंकिंग के क्षेत्र में उपयोग किए जाते हैं। तो नोट कर लीजिएगा, antivirus protection on bank computer, firewalls, fraud monitoring and website encryption. अब नेक्स्ट, वेब डिजाइनिंग में सीएमएस का क्या मतलब है? सीएमएस काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सिंपल सा क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन मैंने ट्रिपल सी की महामैराथन क्लास में कराया था। तो सीएमएस का फुल फॉर्म होता है कंटेंट मैनेज सिस्टम। नोट कर लीजिएगा, कंटेंट मैनेजमेंट सिस्टम। अब next, position of status bar in Libre Office. Libre Office में स्टेटस बार की पोजीशन क्या होती है, मीन्स वो कहां पर पाया जाता है। तो यहां पर देखिए आपके सामने ओपन है libre office राइटर, जूम करके आपको दिखाते हैं। तो ये आपका स्टेटस बार है और स्टेटस बार कहां पर है, ये पेज के बॉटम में है, है ना, सबसे नीचे है। पेज के सबसे ऊपर टाइटल बार होता है जहां पर पेज का टाइटल होता है, है ना। तो सबसे नीचे क्या है, स्टेटस बार। तो यही यहां पर पूछा है कि पोजीशन क्या है, तो बॉटम होती है। क्या होती है, बॉटम होती है। अब next, LAN is for limited area. क्या लैन लिमिटेड एरिया के लिए उपयोग होता है, ट्रू या फॉल्स? लैन का फुल फॉर्म क्या होता है बच्चों? तो लैन का फुल फॉर्म होता है लोकल एरिया नेटवर्क। कल भी मैंने आपको बताया था कि लैन का उपयोग एक छोटी सी भौगोलिक दूरी जैसे घर, ऑफिस, बिल्डिंग, इनमें किया जाता है। तो बिल्कुल सही है, लैन लिमिटेड एरिया में उपयोग होने वाला नेटवर्क है। अब next, Gmail related to which email service? Gmail किस मेल सर्विस से संबंधित है? तो जीमेल आपका गूगल से संबंधित है। जीमेल का फुल फॉर्म क्या होता है? गूगल मेल होता है, आप सभी जानते हैं। तो गूगल द्वारा चलाई जा रही ये एक सर्विस है जिसके द्वारा हमें यह सर्विस मिल रही है। अब next, protocol for sending a mail. Mail भेजने के लिए किस प्रोटोकॉल का उपयोग करते हैं, बताइए। मेल भेजने के लिए किस प्रोटोकॉल का उपयोग करते हैं? मेल को रिसीव करना, मेल को भेजना, एक्सेस करना, ये तीनों चीजें आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं। तो मेल भेजने के लिए हम एसएमटीपी प्रोटोकॉल का उपयोग करते हैं। किसका? एसएमटीपी का। मेल रिसीव करने के लिए पीओपी थ्री का और एक्सेस करने के लिए आईएमएपी का उपयोग करते हैं।
कभी-कभी एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछ लेता है कि निम्न में से कौन ईमेल के प्रोटोकॉल हैं, तो S M T P, P O P three, I M A P, ये सभी मेल के ही प्रोटोकॉल हैं। अब ट्रिपल सी एग्जाम में फुल फॉर्म भी पूछता है, तो इसका फुल फॉर्म होता है सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल। क्या होता है? Simple mail transfer protocol. ऐसे ही पी ओ पी थ्री का full form post office protocol होता है। I M A P का full form internet message access protocol होता है। क्या होता है बच्चों? Internet message access protocol. Note कर लीजिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। अब next, converting plain text to cipher text is called. Means plain text को सिफर टेक्स्ट में जो परिवर्तित करने की प्रक्रिया है उसे हम क्या बोलते हैं, बताइए। काफी इंपॉर्टेंट सा क्वेश्चन है, सिंपल सा क्वेश्चन है। प्लेन टेक्स्ट को सिफर टेक्स्ट में कन्वर्ट करना। कभी-कभी ये क्वेश्चन पूछ लेता है कि एन्क्रिप्शन के पहले के टेक्स्ट को क्या कहते हैं, तो इसका राइट आंसर होगा plain text. Before encryption plain text और आफ्टर एन्क्रिप्शन सिफर टेक्स्ट होता है। ठीक है, नोट कर लीजिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। तो जो प्रक्रिया है उसको क्या बोलते हैं? इनक्रिप्शन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? इनक्रिप्शन बोलते हैं। नोट कर लीजिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। अब next, value equal quotient 509.8 comma seven का मान क्या होगा? आइए विद प्रैक्टिकल आपको दिखाते हैं। Equal Q U O T I N T bracket 509.8 comma seven bracket close और एंटर करेंगे तो राइट आंसर कितना आ जाएगा इसका? 72। ठीक है, तो यहां पर भी इसका राइट आंसर कितना हो जाएगा? 72। दोस्तों आज की क्लास में बस इतने क्वेश्चंस, क्योंकि समय न होने के कारण ये मुश्किल से क्लास आपके लिए हो पाई है, लेकिन क्लास आपके लिए ज़रूरी है क्योंकि एग्जाम में कैसे क्वेश्चंस आ रहे हैं ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है जानना, और बच्चों के जो क्वेश्चंस आ रहे हैं उन्हें डिस्कस भी करना है ताकि नेक्स्ट डे जिनका भी एग्जाम रहे उनके एग्जाम में काफ़ी हेल्प हो सके। अगर ये क्लास पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, कमेंट कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल से जुड़ने के लिए सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि ये परिवार आपका है तो इसको सजाना और संवारना भी आपकी ही जिम्मेदारी है। Thanks for watching my video. फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नए क्वेश्चंस के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।